दोस्तों, इस बारे में तो किसी को शक नहीं है कि भारत और चीन के रिश्ते बिल्कुल नीचे गिर गए हैं, लेकिन हालिया के दौरे के अंदर एक बार फिर से साबित हो गया है कि भारत और चीन के रिश्ते इतने नीचे गिरे हैं कि शायद तक ये रिश्ते दोबारा से अच्छे हो सकें। दोस्तों, अचानक से ही चीन के विदेश मंत्री का भारत दौरा हो रहा है, लेकिन मीडिया के अंदर ना तो एक फोटो सर्कुलेट की गई है और ना ही चीन के विदेश मंत्री का किसी तरीके से welcome किया गया है। और तो और दोस्तों, चीन के विदेश मंत्री भारत दौरे पर आए हैं तो कोई कंफर्मेशन नहीं है कि भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी से भी वो मुलाकात करेंगे या नहीं करेंगे। और ज्यादातर बातें यही आ रही हैं कि भारत के जो प्रधानमंत्री हैं उनसे किसी भी तरीके की मुलाकात उनकी नहीं होने वाली है। दोस्तों, ये बातें बहुत सी बातों को दिखाती है और चीन के विदेश मंत्री ने कुछ काम भी ऐसे तरीके से किया है जिस कारण से भारत ने उनको एक अच्छे प्रोटोकॉल नहीं दिया है और उन्हें अलग थलग कर दिया है भारत के अंदर जो उनका दौरा हो रहा है। क्या है मामला, तो शुरू करते हैं वीडियो को। दोस्तों, पाकिस्तान के अंदर ओआईसी का समिट होता है, चीन के विदेश मंत्री आते हैं और स्पेशल गेस्ट के तौर पर अपनी स्पीच देते हैं। स्पीच के अंदर उन्होंने जम्मू एंड कश्मीर के मसले को लेकर कहा कि बहुत से मुस्लिम देश हमें बताते हैं कश्मीर के बारे में, अपनी बातें बताते हैं और चाइना भी कश्मीर की उन्हीं बातों के साथ खड़ा हुआ है। यानी कि जम्मू एंड कश्मीर के मामले में जो मुस्लिम देश यानी कि पाकिस्तान जैसे देश बोलते हैं वही बातें चीन भी बोलता है, ये कहना था चीन के विदेश मंत्री का। अब दोस्तों, ये बातें हो जाती हैं। ओआईसी और पाकिस्तान ने कितने झंडे गाड़ रखे हैं, इमरान खान ने खुद पोल खोल दी थी कि उनकी और ओआईसी की दुनिया में कोई बात नहीं सुनता है तो इनको सीरियस कौन ले। तो दोस्तों, इसके बाद पाकिस्तान से वो अफगानिस्तान चले जाते हैं। अफगानिस्तान के अंदर उनका वार्म welcome होता है, उसकी तस्वीरें आ जाती हैं। लेकिन कल अचानक से अफगानिस्तान से फ्लाइट पकड़कर चीन के विदेश मंत्री भारत लैंड कर जाते हैं, लेकिन फिर भी ना तो कोई तस्वीर आती है और ना ही कोई इसी तरीके का कोई welcome किया जाता है। पाकिस्तान के अंदर जाते हैं तब भी तस्वीरें आती हैं, वार्म welcome होता है। अफगानिस्तान के अंदर जाते हैं, वार्म welcome होता है, तस्वीरें सामने आती हैं। लेकिन भारत के अंदर आते हैं, कोई पत्ता भी नहीं हिलता है। इससे पता लगता है कि कितनी वैल्यू है चीन के विदेश मंत्री की भारत के अंदर। तो ये सारी बातें चल रही हैं। अब ये करने क्या आए हैं भारत के अंदर, क्या लेने आए हैं? दोस्तों, रशिया और यूक्रेन के क्राइसिस के ऊपर ये भारत और चीन का सहयोग हासिल करके रशिया को सपोर्ट करने की एक बातें करेंगे और इसी के साथ बॉर्डर का जो इशू है उसको भी लेकर बातचीत करेंगे। और भारत के एनएसए अजीत डोभाल के साथ इनकी 10 बजे की मीटिंग है और इसके बाद 11 बजे भारत के विदेश मंत्री के साथ ये मीटिंग करने वाले हैं और शाम 5 बजे इन्हें फ्लाइट से भेज दिया जाएगा दुनिया के किसी और देश के अंदर। तो ये सारा मामला चल रहा है और चीन के विदेश मंत्री भारत के प्रधानमंत्री से भी मिलना चाहते हैं। क्यों दोस्तों? क्योंकि 2 सालों के बाद वो भारत दौरे पर आ रहे हैं और ब्रिक्स का न्योता देना चाहते हैं भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को।
अब दोस्तों भारत के प्रधानमंत्री से मिलेंगे या नहीं मिलेंगे इसके बारे में ऑफिशियल कंफर्मेशन नहीं है, लेकिन सोर्सेज ये बता रहे हैं कि भारत के प्रधानमंत्री चीन के विदेश मंत्री से नहीं मिलने वाले हैं, क्योंकि और देशों के भी विदेश मंत्री आए थे तो उनसे भी भारत के प्रधानमंत्री नहीं मिले थे, और चीन के विदेश मंत्री जो बिन बुलाए आ रहे हैं, बिन बुलाए मेहमान की तरह, तो जाहिर सी बात है कि उनसे भी मुलाकात नहीं होने वाली है। लेकिन ये सारी मामले के ऊपर आपका क्या कहना है कि क्या हमने चीन के विदेश मंत्री के साथ सही किया है या गलत किया है, कॉमेंट सेक्शन में बताइएगा, क्योंकि जो जिस इज्जत का एक होता है वाली वारिस, उसी तरीके की इज्जत भारत की सरकार देती है। और मोदी सरकार के इस रवैये से क्या आप सहमत हैं, नहीं है, कमेंट सेक्शन में बताएंगे।